सम्वत सरी हो गणिश चतिर्थी हो उससे भी आशिदवाद प्राप्त करते हुए इतिहास में नाम दर्जने करने वाला सबाय है महिला आरक्षन को लेकर संसद में पहले भी कुछ प्रयास हुए है महिलाओं को अधिकार देने का महिलाओं के शक्ति का उप्योग करने का वो काम शायद इस्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चूना है कल ही केमिनेट में महिला आरक्षन वाला ही जो विधेग है उसको मंजूरी दी गई है जब वो गर्व से कहता है कि आज के दिन हम सब ने ड्रया इतिहास रचा है ऐसे कुल पल जीमन में प्राप्त होते हैं और आदर्य दिग जी नए सदन के प्रथम सत्र के प्रथम भाशन में मैं बड़े विश्वास और गर्व से कह रहा हूँ कि आज की ये पल आज का ये दिवस समध सरी हो गणिश चतिवत हो उससे भी आशिदवाद प्राप्त करते हुए इतिहास में नाम दर्जन करने वाला सबाया है हम सब के लिए पल गर्व की पल है अनेक वर्षों से महिला आरक्षन के समझ में बहुत चर्चाय हुई है बहुत बाद विवाद हुई है महिला आरक्षन को लेकर सउसद में पहले भी कुछ प्रयास हुए है 1996 में इससे जुड़ा बिल पहली बार पेश हुआ था अतल जी के कारकाल में कई बार महिला आरक्षन का बिल पेश किया गया कई बार लेकिन उसे पार कराने के लिए आंकड़े नहीं जुटा पाए और उसके कारण वो सपना अधुरा रह रहा है महिलाओं को अधिकार देने का महिलाओं के शक्ति का उप्योग करने का वो काम शायद इस्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चुना है एक बार फीर हमारी सरकार ने इस दिशा में कदम बढ़ाया है कली केमिनेट में महिला आरक्षान वाला जो विधेख है उसको बंजूरी दी गई है आज 19 सितंबर की ये तारीक इसी लिए इतिहास में अमरत्व को प्राप्त करने जा रहे है आज जब महिलाएं हर सेक्टर में तेजी से आगे बढ़ रही है नेत्रूत तो कर रही है तो बहुत आवशक है कि नीती निर्धारण में पालिसी मेकिंग में हमारी माताएं बहनें हमारी नारी शक्ति अधिक तम योगदान दें ज्यादा से ज्यादा योगदान योगदान ही रही वे महत्वपुन भूमी का निभाएं आज इस आईतिहासिक मोके पर नए संसद भवन में सदन की सदन की पहली कारवाई की रुप में उस कारवाई के अवसर पर देश के इस नए बदलाव का आवान किया है और देश की नारी शक्टी के लिए सभी साउसद मिल करके नए प्रविश्द्वार खोल दें इसका आरम हम इस महत्वपुन नेड़े से करने जा रहे हैं विमेन लेट डेवलप्मेंट के अपने संकल्प को आगे बढ़ाते हुए हमारी सरकार आज एक प्रमूख संविधान संसोधन विदेख प्रस्तुत कर रही है इस विदेख का लक्ष लोकसभा और विधान सभाओं में महिलाओं की भागीदारी का विस्तार कर देखा है नारी शक्ती बंदन अधिरियम नारी शक्ती बंदन अधिनियम इसके माद्दम से हमारा लोकतंत्र और मजबुत होगा मैं देश की माताओं, बहनों, बेटियों को नारी शक्ती बंदन अधिनियम के लिए बहुत बहुत बढ़ाई दूँगा मैं सभी माताओं, बहनों, बेटियों को आस्वस्त करता हूँ कि हम इस बील को कानून बनाने के लिए संकल्प बद्ध है मैं इस सदन में सभी साथियों से आग्र पुर्वक निवेदन करता हूँ आग्र भी करता हूँ और जब एक पावन शुरुवात हो रही है पावक विचार हमारे सामने आया है तो सर्वसम्मती से जब ये बील कानून बनेगा तो इसकी ताकत अने गुना बढ़ जाएगी और इसलिए मैं सभी मान्य सांसदों से दोनों सदन के सभी मान्य सांसदों से इसे सर्वसम्मती से पारित करने के लिए प्रार्थना करते हुए आपका आभाय वेक्त करता हूँ इस नए सदन के प्रथम सत्र में मुझे आपने मेरी भावनाओं को वेक्त करने का अवसर दिया बहुत बहुत धन्यवाद यह दो